फिनाइल क्या हुई? सी सिक्स एच फाइव और फिनाइल कब बनती है? फिनाइल बनती है डायरेक्टली बेंजीन से, जब बेंजीन से एक हाइड्रोजन को रिमूव करा जाता है, ठीक है। फिनाइल आपको पता चल गया, ओके, कि अगर बेंजीन है उसके ऊपर आपका कार्बन लगा हुआ है, ठीक है, कार्बन के साथ आपके हाइड्रोजन पे डिपेंड करता है कि आइल लगेगा, अल लगेगा या ओ लगेगा। अगर हाँ, बेंजीन के ऊपर जो कार्बन है उसके साथ सिर्फ दो हाइड्रोजन्स है तो बेंजाइल आइल ग्रुप लगाओ। अगर यहाँ पे कार्बन के साथ सिर्फ एक हाइड्रोजन है तो अल लगाओ, बेंजल लगाओ, ठीक है। अगर यहाँ पे कार्बन के पास बिल्कुल भी कोई हाइड्रोजन नहीं है तो आप ओ लगाओगे, बेंजो हो जाएगा। और एक और चीज़ यहाँ पर मैं बताना चाहूँगी आपको कि बेंजीन के ऊपर जब भी कार्बन लगे, बेंजीन के ऊपर जब एक कार्बन होता है, ठीक है, कार्बन लगे तो ये क्या कहलाता है, ये ग्रुप कहलाता है बेंज, ठीक है, बेंज।